नमस्कार, D.EL.ED वर्ष 2020-21 सेकेंड ईयर, Course 5, 5-B, હિન્દી, प्रकरण-4, भाषा की विधियाँ एवं मूल्यांकन। इकाई का प्रारूप, उद्देश्य, विषय वस्तु, अर्थ ग्रहण सिखाने की विधियाँ, अभिव्यक्ति सिखाने की विधियाँ, सृजनात्मकता का विकास करने की विधियाँ, व्यवहारिक उपयोजन सिखाने की विधियाँ, तार्किक चिंतन विकसित करने की विधियाँ और भाषा के प्रमुख उद्देश्यों का मूल्यांकन। अर्थ ग्रहण सिखाने की विधियाँ देखने से पहले अध्ययन निष्पत्तियाँ के बारे में अगर देखा जाए तो प्रशिक्षणार्थी भाषा के प्रमुख उद्देश्यों को समझे, भाषा के प्रमुख उद्देश्यों की क्षमता विकास की विधियाँ जाने, भाषा के उद्देश्यों की मूल्यांकन की विधियाँ जाने। प्रशिक्षणार्थी अध्ययन निष्पत्तियाँ के बारे में भाषा के प्रमुख उद्देश्यों की संकल्पना स्पष्ट कर सकेंगे, भाषा के प्रमुख कौशलों के विकास करने की विधियों का कक्षा अध्यापन में प्रयोग कर सकेंगे और भाषा के कौशलों के मूल्यांकन की विधियों का प्रयोग कर सकेंगे। विषय वस्तु। विषय वस्तु में सर्वप्रथम अर्थ ग्रहण यानी कि श्रवण और वाचन सिखाने की विधियाँ। ध्यानपूर्वक सुनकर सुनी हुई बात का बोध करना ही श्रवण अर्थ ग्रहण है, जबकि वाचन का अर्थ है मुद्रित सामग्री को पढ़कर समझना। वाचन के दो प्रकार हैं, मुखवाचन और मुखवाचन। मुखवाचन यानी कि शांत वाचन और मुखवाचन यानी कि जोर से बोलना, बोलकर पढ़ना। सर्वप्रथम श्रवण अर्थ ग्रहण सिखाने की विधियाँ, तो उसमें किस किस विधियों से आप विद्यार्थियों को सिखा सकते हैं, जैसे कि देखो और सुनो, सुनो और बताओ, सुनिए और कीजिए। नेक्स्ट, वाचन अर्थ ग्रहण सिखाने की विधियाँ, जैसे कि देखो और कहो, पढ़ो और कहो, पढ़ो और करो। अभिव्यक्ति सिखाने की विधियाँ, आत्मप्रकाशन। आत्म प्रकाशन मतलब कि अपने बारे में जैसे कि बोला जाए, या शीघ्र वक्तृत्व स्पर्धा में भी विद्यार्थी बोल सकते हैं। चित्रवर्णन विधि, प्रश्नोत्तर विधि, कहानी कथन विधि और नाट्यीकरण विधि।
लेखन अभिव्यक्ति विकास की विधियाँ, रेखांकन विधि, अनुकरण विधि, श्रुत लेखन विधि और चित्र वर्णन विधि। सर्जनात्मकता का विकास करने की विधि। सर्जनात्मकता यानी कि कुछ नया सृजन करना, कुछ बनाना, मौलिक रूप से लिखना या बोलना। फॉर एग्जाम्पल, अधूरा वाक्य पूर्ण करने की विधि, शब्द संरचना, जैसे कि एक शब्द शिक्षक ने दिया मौसम, मौसम पर से लिखना है तो उसके अनुरूप और कोई शब्द जैसे कि बादल, हवा, पानी, पौधा, वाक्य संरचना और चित्र पर से कहानी। आगे देखें, व्यावहारिक उपयोजन सिखाने की विधियाँ जैसे कि नाट्य विधि, खबरों के प्रस्तुतकर्ता का रोल करना यानी कि न्यूज़ रीडर की भूमिका करना, बाजार में सौदा शुल्क का अभिनय करवाना, सौदा शुल्क यानी कि खरीदार और बेचनार उसकी अभिव्यक्ति करना, उदाहरण के जरिए शिक्षा यानी कि किसी भी मुद्दे पर या तो व्याकरण के मुद्दे पर या गद्य के मुद्दे पर या पद्य के मुद्दे पर सउदाहरण विद्यार्थियों को पढ़ाना। तार्किक चिंतन विकसित करने की विधियाँ, लॉजिकली जो विकास करना है वो यानी कि कुछ क्वेश्चंस पूछने हैं, कुछ प्रश्न करने हैं, क्यों, कैसे, कब, उनमें भी विधियाँ हैं। तो समस्या समाधान विधि, प्रश्नोत्तर विधि और रोल मॉडल विधि। भाषा के प्रमुख उद्देश्यों का मूल्यांकन, जब हम कुछ भी सिखाते हैं तो उसका मूल्यांकन ज़रूर से करते हैं। भा, भाषा के प्रमुख उद्देश्यों में अर्थग्रहण, अभिव्यक्ति, सर्जनात्मकता, व्यावहारिक उपयोजन एवं तार्किक चिंतन का समावेश होता है, जो हमने अभी देखा। उनकी सिखाने की विधियाँ भी हमने देखी। अब मूल्यांकन को तीन स्वरूपों में मुख्यतः देखा जा सकता है, जैसे कि लिखित मूल्यांकन, मौखिक मूल्यांकन एवं क्रियात्मक मूल्यांकन। लिखित मूल्यांकन में देखा जाए तो जैसे शिक्षक अनुच्छेद लेखन करवा सकते हैं, कहानी लेखन करवा सकते हैं, शब्द लेखन करवा सकते हैं या फिर वाक्य लेखन भी करवा सकते हैं। मौखिक लेखन में देखें तो ज़्यादातर हम वक्तृत्व स्पर्धा का आयोजन करते हैं। क्रियात्मक मूल्यांकन की बात करें तो अभी हमने जैसे बात की कि शब्द संरचना है या फिर वाक्य संरचना है, कहानी की भी रचना आप बच्चों के पास करवा सकते हैं। तो इस इकाई में अभिव्यक्ति, अभिव्यक्ति का मूल्य, विधियाँ और विधियों के ज़रिए उन सब का मूल्यांकन, इसकी बात प्रस्तुत की है। Thank you very much for being with me.